Hello everyone, good morning all of you. मैं शिवम चौधरी आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग देख रहे हैं NETWORK AND LINES, जिसका सब्जेक्ट कोड है 1621404, जो diploma in electronics engineering fourth semester में पढ़ाई जाती है, SBTE Bihar। इसमें हम लोग यूनिट वन में देखेंगे नेटवर्क पैरामीटर को। ये आपका यूनिट वन का लेक्चर वन है। लेक्चर वन में हम लोग डिफरेंट एलिमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला है आपका Active and passive element. तो Active एलिमेंट क्या होता है? If a circuit element has the capability of enhancing the energy level of a signal passing through it, it is called an active element. Active element क्या होता है? कोई भी सर्किट में एलिमेंट का कैपेबिलिटी होता है, उसका क्या करता है, एनर्जी लेवल को इन्हांस करने का जो कैपेबिलिटी होता है, आपका सर्किट एलिमेंट का जो आपको कैपेबिलिटी होता है, जो इन्हांस करने का, एनर्जी लेवल को इन्हांस करने का कैपेबिलिटी होता है, उस तरह के एलिमेंट को हम लोग क्या बोलेंगे, Active एलिमेंट बोलेंगे। Active एलिमेंट में क्या क्या हो जाएगा? Vacuum tubes, transistor, op amp, ETC, ये सब क्या है आपका Active एलिमेंट है। तो आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, ये चार ऑप्शन दे देगा, Active एलिमेंट क्या होता है, या Active एलिमेंट का एग्जांपल दे देगा, vacuum tube, transistor, op amp, diode, resistor, इस तरह से आपको ऑप्शन में रहेगा और आपको बताना पड़ेगा। तो Active एलिमेंट क्या करता है, एनर्जी लेवल को बढ़ाता है, एनर्जी लेवल को बढ़ाता है। जैसे कि ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर क्या करता है, वीक सिग्नल को स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट करता है। उसी तरह आपका है पैसिव एलिमेंट। तो पैसिव एलिमेंट नाम से ही क्लियर है, पैसिव होगा, मीन्स ये क्या करेगा, एनर्जी लेवल को इन्हांस नहीं करेगा। इसमें क्या होता है, हम लोग को एक्स्ट्रा सप्लाई देना पड़ता है। If a circuit element do not have the capability of enhancing the energy level of a signal passing through it, it is called passive element. Passive element क्या करता है, एनर्जी लेवल को इन्हांस नहीं करता है। इसमें हम लोग को क्या होता है, खुद एक अलग से हम लोग क्या करते हैं, सप्लाई को देते हैं इसको ऑपरेट करने के लिए। तो पैसिव एलिमेंट में क्या क्या आ जाएगा, रेसिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर, थर्मिस्टर, ये सब क्या है आपका पैसिव एलिमेंट है। वही Active एलिमेंट क्या करता है, एनर्जी लेवल को आपको क्या करता है, इन्हांस करता है, बढ़ाता है। तो वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, ओपैम, ये सब आपका Active एलिमेंट है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे linear and non linear elements. तो लीनियर एलिमेंट क्या होता है, a linear element shows linear characteristics of voltage versus current. Linear element क्या करता है, लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स को शो करता है वोल्टेज और करंट के बीच में। जैसे जैसे हम लोग वोल्टेज बढ़ाएंगे करंट बढ़ेगा, जैसे जैसे वोल्टेज को घटाइएगा करंट आपका घटेगा। तो लीनियर एलिमेंट क्या होता है, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल को फॉलो करता है।
तो जैसे लीनियर एलिमेंट में क्या हो गया, रेसिस्टर, कैपेसिटर, इंडक्टर, ये सब क्या हो गया आपका लीनियर एलिमेंट हो गया। नेक्स्ट है non linear element. The current passing through non linear element does not change linearly with the linear change in applied voltage at a particular frequency. Non linear element क्या होता है, जब नॉन लीनियर एलिमेंट से करंट पास करता है तो does not change linearly with the linear change in the applied volt में। हम लोग क्या करते हैं, करंट जब पास करता है तो वोल्टेज को हम लोग लीनियरली चेंज करते हैं और एट पार्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे, बट क्या होता है वो लीनियरली चेंज नहीं करता है। आपको लीनियर एलिमेंट में क्या है, वोल्टेज और करंट लीनियरली चेंज करता है। इस तरह का आपका ग्राफ आ जाएगा लीनियर में, इस तरह का आपका ग्राफ आ जाएगा। वही नॉन लीनियर में क्या होगा, आपका लीनियरली चेंज नहीं करेगा, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करेगा। तो इस तरह के एलिमेंट को हम लोग नॉन लीनियर एलिमेंट बोलेंगे, जो लीनियरली चेंज नहीं हो, मीन्स करंट और वोल्टेज क्या होगा, लीनियरली चेंज नहीं होगा। और इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, semiconductor device. Semiconductor device जो भी है वो आपका क्या है, नॉन लीनियर एलिमेंट है। नेक्स्ट है यूनिलेटरल एंड बाइलेटरल एलिमेंट। तो यूनिलेटरल एलिमेंट क्या होता है, यूनि मीन्स एक, लेटरल मीन्स साइड, मीन्स उसका पोलैरिटी क्या होगा, दोनों का अलग अलग होगा, चेंज करने से इफेक्ट आएगा। देखिए, if the magnitude of the current passing through an element is affected due to change in the polarity of the applied voltage, the element is called unilateral element. क्या कर रहा है, if the magnitude of the current, जो करंट का मैग्नीट्यूड होगा वो क्या होगा, जब पास करेगा एलिमेंट से, जब वो पास करेगा आपका करंट तो क्या होता है, अफेक्ट करेगा due to change in polarity. Polarity को चेंज करने के कारण वो क्या होगा आपका मैग्नीट्यूड ऑफ करंट आपका अफेक्ट करेगा due to change in the polarity of applied voltage, the element is called unilateral element. तो इस तरह के एलिमेंट को हम लोग क्या करेंगे, कहेंगे यूनिलेटरल एलिमेंट कहेंगे, जिसका मैग्नीट्यूड, जिसका करंट का मैग्नीट्यूड क्या होगा, जब एलिमेंट से पास करेगा तो वो अफेक्टेड होगा, किसके कारण, due to change in polarity of applied voltage. Applied voltage है उसका पोलैरिटी को चेंज करने के कारण। कहने का मतलब आपका दो पोलैरिटी होता है कोई वोल्टेज सोर्स में, पॉजिटिव और निगेटिव। तो क्या होगा, जब हम लोग उसका पोलैरिटी को चेंज करेंगे, पॉजिटिव डायरेक्शन में रखेंगे तो उसका वैल्यू कुछ और देगा, निगेटिव करेंगे तो फिर उसका वैल्यू क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो इस तरह का एलिमेंट को हम लोग क्या बोलेंगे, यूनिलेटरल एलिमेंट बोलेंगे। और इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, डायोड, ट्रांजिस्टर, ये सब आपका क्या है, यूनिलेटरल एलिमेंट है। इसका जब पोलैरिटी, जैसे डायोड है, डायोड का पोलैरिटी चेंज कीजिएगा तो आपका क्या हो जाएगा, ये प्रॉपर्टीज उसका चेंज हो जाएगा, एनोड कैथोड।
ये निगेटिव साइड होता है, ये पॉजिटिव होता है, तो आपका क्या हो जाएगा, प्रॉपर्टी फिर चेंज कर जाएगा। नेक्स्ट है बायलेटरल एलिमेंट। बायलेटरल एलिमेंट क्या होता है, कह रहा है if the magnitude of the current remains the same even if the applied EMF polarity is change, it is called bilateral element. Bilateral element में क्या होता है, जो मैग्नीट्यूड करंट का मैग्नीट्यूड होता है वो आपका सेम, सेम ही रहता है, कोई चेंज नहीं आता है आपका पोलैरिटी को चेंज करने के कारण। तो इसका उदाहरण क्या हो जाएगा, ईएमएफ के पोलैरिटी को चेंज करने के कारण जो होता है आपका करंट जो होता है वो सेम ही रहता है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल हो गया रेसिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर। रेसिस्टर में क्या होता है, कोई भी पोलैरिटी नहीं होता है, आप आइदर इधर से कनेक्ट कीजिए या इधर से कनेक्ट कीजिए, दोनों तरफ से वैल्यू क्या होगा, सेम होगा, किसी तरह से आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो रेसिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर ये सब बायलेटरल एलिमेंट है। वही डायोड, ट्रांजिस्टर आपका यूनिलेटरल एलिमेंट है। नेक्स्ट है आपका lumped and distributed elements. Lumped element क्या होता है, physically separate network elements like R, L और C are known as lumped element. Lumped element क्या होता है, जैसे कि फिजिकली सेपरेट, जिसको हम लोग अलग-अलग कर सकते हैं, जैसे रेसिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर, ये सब आपका क्या है, इसको हम लोग फिजिकली सेपरेट कर सकते हैं। जो ऐसा फिजिकली सेपरेट नेटवर्क एलिमेंट जैसे कि रेसिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर को हम लोग क्या बोलेंगे, Lumped एलिमेंट बोलेंगे। Lumped एलिमेंट जिसको हम लोग फिजिकली सेपरेट अलग-अलग कर सकते हैं। वही डिस्ट्रीब्यूटेड एलिमेंट क्या होता है, the distributed element are those element which are not physically separable. Distributed element क्या होता है, फिजिकली सेपरेबल नहीं होता है, उसको हम लोग अलग-अलग नहीं कर सकते हैं। जैसे ट्रांसमिशन लाइन, केबल, ये सबको हम लोग क्या करते हैं, फिजिकली सेपरेट नहीं करते हैं। जब आपका देखते हैं, जब आपका वोल्टेज सप्लाई होता है, जैसे कि आप बिजली का तार देखिए तो वहाँ पे क्या है, उसको हम लोग सेपरेट नहीं कर सकते हैं, वह उसका प्रॉपर्टी क्या होता है, हर जगह पे सेम ही होता है। तो वो आपका क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड एलिमेंट है। डिस्ट्रीब्यूटेड एलिमेंट है जो ट्रांसमिशन लाइन में हम लोग यूज़ करते हैं, उसका प्रॉपर्टी क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड एलिमेंट की तरह ही होता है। केबल जो हम लोग यूज करते हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड एलिमेंट के अंदर में आता है। वही Lumped एलिमेंट में क्या हो जाएगा, रेसिस्टर, इंडक्टर और कैपेसिटर। नेक्स्ट है आपका ideal voltage source. Ideal voltage source क्या होता है, कह रहा है an ideal voltage source is a source of energy capable of supplying any amount of electrical energy at a constant voltage. Ideal voltage source क्या होता है, ऐसा सोर्स होता है जि-, जिसमें क्या होता है, energy capable of supplying any amount of electrical energy, किसी भी अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी को सप्लाई करता है at constant voltage, constant voltage पे। ये आइडियल वोल्टेज सोर्स इसको हम लोग बोलते हैं। ऐसा वोल्टेज सोर्स जिसका क्या होता है, एनर्जी कैपेबल होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को सप्लाई करने के एट कांस्टेंट वोल्टेज। और जो इसका इंटरनल इंपिडेंस होता है, the internal impedance of an ideal voltage source is zero. ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है जो आइडियल वोल्टेज सोर्स का इंटरनल इंपिडेंस क्या होता है, तो इंटरनल इंपिडेंस या इंटरनल रेसिस्टेंस क्या होता है, जीरो होता है। और इसको हम लोग इस तरह से दिखाते हैं। यहाँ वी एस ऑफ टी आपका सोर्स वोल्टेज हो गया, निगेटिव पॉजिटिव दो पोलैरिटी हो गया, ये आपका आइडियल वोल्टेज सोर्स हो गया। वही प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स क्या होता है, तो आइडियल सोर्स क्या होता है, आइडियल सोर्स, आइडियल मीन्स क्या होता है, आदर्श होता है। तो आइडियली कोई भी, nothing is ideal in this world, तो आइडियली हम लोग देखते हैं, लेकिन हम लोग जब यूज करते हैं तो वो क्या है, प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स आपको होता है। आइडियली हम लोग कंसिडर करते हैं। तो प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स में क्या होता है, the practical voltage source has a small but finite internal impedance. Practical voltage source में क्या होता है, स्मॉल होता है इंटरनल इंपिडेंस, फाइनाइट वैल्यू होता है और स्मॉल होता है। वही आपका आइडियल वोल्टेज सोर्स में क्या होता है, जीरो इंटरनल इंपिडेंस होता है। और प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स में फाइनाइट इंटरनल इंपिडेंस होता है, स्मॉल इंटरनल इंपिडेंस होता है। The practical voltage source is also called non ideal voltage source. हम लोग प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स को नॉन आइडियल वोल्टेज सोर्स भी बोलते हैं। ये इसका डायग्राम हो गया वी एस ऑफ टी। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक इंपिडेंस जो है वोल्टेज सोर्स के सीरीज में लगाते हैं। ये आपका जिसका वैल्यू क्या होता है, स्मॉल वैल्यू होता है। यहाँ पे आपको फाइनली वी ऑफ टी मिलता है। नेक्स्ट है ideal current source. Ideal current source क्या होता है, an ideal current source is a source of energy capable of delivering any amount of electrical energy at constant current. Ideal current source क्या होता है, एक सोर्स ऑफ एनर्जी होता है जो कैपेबल होता है, सक्षम होता है, वो क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को डिलीवर करने के लिए एट कांस्टेंट करंट पे, कांस्टेंट करंट पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी को डिलीवर करने के लिए सक्षम होता है। तो इस तरह के हम लोग वोल्टेज सोर्स को आइडियल वोल्टेज सोर्स करते हैं। The internal impedance of ideal current source is infinite. Internal impedance जो होता है आइडियल करंट सोर्स का वो क्या होता है, इनफाइनाइट होता है। वही internal impedance ideal volt, voltage source का क्या होता है, जीरो होता है। इसको याद रखिए, ऑब्जेक्टिव में पूछता है, कंपटीशन में भी और आपको सेमेस्टर एग्जाम में भी आ सकता है। और आइडियल वोल्टेज सोर्स को हम लोग इस तरह से एक सर्कल और इसके अंदर में हम लोग एक एरो टाइप का दिखाते हैं, तो ये आपका आइडियल वोल्टेज सोर्स का सिंबल हो गया। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स। तो प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स क्या होता है, sorry practical current source. Practical current source क्या होता है, a practical current source has a large but finite internal impedance. Practical current source में क्या होगा, लार्ज होगा बट फाइनाइट इंटरनल इंपिडेंस। इसमें क्या होगा, लार्ज आपका इंटरनल इंपिडेंस होगा। वही प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स में क्या होता है, स्मॉल इंटरनल इंपिडेंस होता है। और प्रैक्टिकल करंट सोर्स में क्या होता है, लार्ज इंटरनल इंपिडेंस होता है। ये सब याद रखिए ऑब्जेक्टिव के लिए। A practical current source is also called non ideal current source. हम लोग प्रैक्टिकल करंट सोर्स को नॉन आइडियल करंट सोर्स भी बोलते हैं। और ये इसका सिंबल हो गया। हम लोग क्या करते हैं, एक जो आपका I S of T है, ये जो करंट है उसके पैरेलल में आपका इम्पीडेंस लगता है। तो प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स में क्या होता है, करंट के पैरेलल में इम्पीडेंस लगता है। वही आपका वोल्ट प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स में क्या होता है, वोल्टेज सोर्स के सीरीज में आपका इम्पीडेंस को या रेसिस्टेंस को हम लोग लगाते हैं। नेक्स्ट है नोड। तो नोड क्या होता है, a node is the junction in a network where two or more circuit elements are connected together. Node क्या होता है, एक जंक्शन होता है नेटवर्क में जहां दो या दो से अधिक सर्किट एलिमेंट जो है कनेक्ट होता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये आया, यहाँ से सपोज कीजिए ये आया, ये यहाँ से आया, तो ये क्या हो गया, नोड हो गया, जहाँ दो या दो से अधिक जो है सर्किट एलिमेंट ब्रांच आपका कनेक्ट हो रहा है, उसको हम लोग नोड बोलते हैं। ब्रांच क्या होता है, it is a portion of a network which lies between two junction of a network. दो जंक्शन के बीच में जो आपका, दो जंक्शन के बीच में जो पोर्शन आता है उसको हम लोग ब्रांच बोलते हैं। जैसे कि यहीं पे देख लीजिए, सपोज कीजिए ये है, तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका ब्रांच हो गया, ये वाला ब्रांच हो गया, ये ब्रांच हो गया, ये ब्रांच हो गया, तो ये सब ब्रांच हो गया। नेक्स्ट है आपका मेश। तो मेश क्या होता है, a mesh is a loop that has no other loop inside of it. एक मेश क्या होता है, मेश को हम लोग लूप ही बोलते हैं, जिसमें क्या होता है, अदर लूप नहीं होता है। एक मेश के अंदर में लूप नहीं होगा। मेश क्या है, लूप है जिसके अंदर में अदर लूप नहीं होगा। लूप क्या होता है, a loop is any close path in a circuit in which no node is encountered more than once. Loop क्या है, कोई भी क्लोज पाथ का एक सर्किट है, कोई भी सर्किट में क्या है, एक क्लोज पाथ है जिसमें क्या होता है, कोई भी नोड एक से ज़्यादा बार वो इनकाउंटर नहीं होता है, कोई भी नोड एक से ज़्यादा बार नहीं आएगा। यहाँ पे देखिए इस सर्किट में अगर हम लोग देखें तो ये देखिए आपका ये क्या है, आपका एक मेश है, ये भी क्या है आपका मेश है। और सबसे पहले हम लोग ये दो आपका क्या हो गया, मेश हो गया। तो मेश क्या होता है, लूप होता है। क्या कर रहा है, mesh is a loop that has no other loop inside it. देखिए ये आपका मेश है, ये मेश है, इसके अंदर में कोई लूप है क्या, नहीं है। तो आपका वन टू फोर वन, ये क्या हो गया, एक मेश हो गया आपका, और एक मेश आपका हो गया टू थ्री फोर टू, एक मेश ये हो गया। लूप कितना हो जाएगा, तो लूप इसमें तीन हो जाएगा। एक आपका हो जाएगा वन टू फोर वन, एक आपका हो जाएगा टू थ्री फोर टू, और एक आपका कंप्लीट पूरा वाला हो जाएगा one two three फोर वन। तो ये आपका लूप कितना हो गया इसमें? तीन हो गया और मेश कितना हो गया? दो हो गया। तो अब देखिए लूप और मेश में डिफरेंस देखिए, ये आपका मेश है, ये आपका मेश है, लेकिन इसको हम लोग कंप्लीट वाले को मेश नहीं बोलेंगे, क्योंकि मेश का डिफिनीशन क्या है? Mesh is a loop that has no other loop inside it. Mesh में कोई भी लूप नहीं होगा, मेश भी लूप है लेकिन उसके अंदर में कोई भी लूप नहीं होगा। तो अगर हम लोग बड़ा सर्किट देखें तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें दो आपका लूप है, तो मेश इसको हम लोग लूप नहीं बोल, इसको हम लोग मेश नहीं बोल सकते हैं। तो यहाँ पे एक मेश ये हो गया और एक मेश ये हो गया, और लूप कितना हो गया, एक दो और ये कंप्लीट वाला तीन लूप हो गया। तो देखिए मेश को क्या हम लोग लूप बोल सकते हैं, लेकिन लूप को हम लोग कंपलसरी नहीं है कि जो मेश बोल सकते हैं। A mesh is a loop but it is not necessary that a loop will be mesh. एक मेश को हम लोग लूप बोलेंगे, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि एक लूप जो होगा वो आपका मेश होगा ही, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, लेकिन मेश जो है लूप होगा ही। ये मेश है, ये लूप भी है, ये मेश है, ये लूप भी है, लेकिन एक लूप क्या होगा आपका मेश नहीं होगा। जैसे कि one two three four one, ये वाला जो लूप है आपका कंप्लीट लूप, ये मेश नहीं हो सकता है। तो सभी मेश लूप होगा लेकिन सभी लूप मेश नहीं होगा। नीड नॉट भी, जरूरी नहीं है कि सभी मेश लूप जो है मेश हो, लेकिन सभी मेश आपका लूप होगा। Thank you.